नमस्कार मित्रों, gs classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम part 2 खनिज संसाधन के बारे में बात करेंगे। आज क्या है, part 2 है। देखते हैं, जैसे अब देखते हैं ललितपुर जो है, ये नीचे अपर, ये नीचे वाला ललितपुर है। ललितपुर में भी सोना पाया जाता है, जो कि भीकम क्षेत्र में पाया जाता है ललितपुर के। अब देखते हैं ये हमीरपुर, झांसी और महोबा के ऊपर क्या पड़ता है, हमीरपुर पड़ता है। हमीरपुर में क्या क्या पाया जाता है, हमीरपुर में, हमीरपुर में क्या क्या पाया जाता है, जैसे सेलखड़ी हुआ, सेलखड़ी हमीरपुर में पाया जाता है। डाइस्पोर, ग्रेफाइट, ग्रेनाइट और जिप्सम। ग्रेनाइट हमीरपुर, ग्रेनाइट दो जगह पाया जाता है, ग्रेनाइट हमीरपुर में, जिप्सम हमीरपुर में पाया जाता है। फिर इसके बाद डाइस्फोर भी हमीरपुर में पाया जाता है। ये लोग आप जानते रहिए, पीछे बता चुके हैं कल वाले वीडियो में। अब महोबा में देखते हैं, महोबा में क्या क्या ग्रेनाइट हुआ। देखिए ग्रेनाइट हमीरपुर में, महोबा में भी पाया जाता है। फिर डाइस्फोर देखिए यहाँ भी पाया जाता है, हमीरपुर और महोबा में भी डाइस्फोर। पायरोफिलाइट, ये पायरोफिलाइट देखिए इसमें भी पाया जाता है, क्योंकि हम महोबा में पायरोफिलाइट। अब देखते हैं ये बांदा हुआ, बांदा में क्या क्या पाया जाता है। बांदा में ओकर, कल, कल भी बांदा वाला बताए थे, दो तीन नहीं बताए थे, छूट गया था। बांदा में ओकर पाया जाता है, ओकर मतलब गेरू होता है, गेरू जो दीवार पे लग-, कच्ची दीवार पे जो लगाया जाता है गेरू। और बेस मेटल्स भी बांदा में पाया जाता है। फिर हीरा, बांदा में हीरा भी पाया जाता है, बांदा में हीरा भी पाया जाता है, वो कालिंजर क्षेत्र में पाया जाता है। फिर इसके बाद चित्रकूट देखते हैं कि चित्रकूट में कांच बालू फेमस है, सबसे ज़्यादा चित्रकूट में ये कांच बालू के लिए फेमस है चित्रकूट। फिर इसके बाद प्रयागराज में देखते हैं पोटाश लवण है, क्या है, प्रयागराज में पोटाश लवण है। फिर मिर्ज़ापुर में नेक्स्ट क्या देखते हैं, मिर्ज़ापुर में क्या क्या पाया जाता है। मिर्ज़ापुर में देखिए तो ये फायर क्ले, जो कि बासी मकरी खो एक स्थान वहीं पर पाया जाता है, फायर क्ले मिर्ज़ापुर में। अब देखते हैं मिर्ज़ापुर में कहाँ कहाँ पाया जाता है, क-, मतलब क्या क्या पाया जाता है। सैंड स्टोन पाया जाता है मिर्ज़ापुर में, sand stone, graphite, china clay, संगमरमर, ये सब मिर्ज़ापुर में पाया जाता है। ये सब, सब जितने मिर्ज़ापुर के सब इंपॉर्टेंट हैं। एस्बेस्टस, हीरा सबसे ज़्यादा है इम्पोर्टेंट। इसके बाद एंडोलोसाइट, एंडोलूसाइट ये भी पाया जाता है, जो कि स्पार्क प्लग बना-, बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। एंडोलोसाइट का स्पार्क प्लग बनाने में प्रयोग किया जाता है। डोलामाइट, डोलामाइट भी पाया जाता है मिर्ज़ापुर में। चूना पत्थर, चूना पत्थर जो होता है गुरमा कनाच बापू हारी एक वहाँ पर पाया जाता है, जगह है, जो कि चूना पत्थर हमारे देश में सेकंड स्थान यहीं ही पाया जाता है।
मिर्जापुर मिर्जापुर में है, समझ गए। पायराइट भी पाया जाता है, पायराइट, पायराइट भी मिर्जापुर में पाया जाता है। अब चंदौली में देखते हैं दो तीन यहाँ फिर इम्पोर्टेंट है। मैग्नेसाइट चंदौली में, कांच बालू चंदौली में, पोटाश लवण, बॉक्साइट, ये दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पोटाश लवण और बॉक्साइट, समझ गए। <clears throat> पोटाश लवण हुआ, पोटाश लवण प्रयागराज में भी पाया जाता है, समझ गए। प्रयागराज में भी पोटाश लवण पाया जाता है, पोटाश लवण आपका चंदौली में भी पाया जाता है। अब कल जो है सोनभद्र वाला पूरा बताएंगे, सोनभद्र में क्या क्या पाया, क्योंकि सोनभद्र वाला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, सोनभद्र से कई चीज़ पूछा जाता है, समझ गए। अब ये तो part 2 है, आज part 2 था, पार्ट 1 हो गया था, इसके बाद हम पार्ट 3 लाएंगे। पार्ट 3 में आपका ख़त्म हो जाएगा, पार्ट 3 में आपका ख़त्म हो जाएगा। ये आप पढ़ लीजिएगा, इसलिए फिगर से हमने इसको बताया, फिगर से बताने का प्रयास किया जिससे याद हो जाए, दिमाग में छप जाता, फिगर से बताने से छपता है दिमाग बहुत तेज़, इसीलिए इसको 2-3 बार पढ़ लीजिएगा। और अगर कोई वीडियो में दिक्कत हो या प्रॉब्लम हो मेरे पढ़ाने में, वो भी बता दीजिए, बताइएगा। और इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।